Hello dear student, बहुत बहुत स्वागत अपने YouTube channel commerce with Sanjeev sir में। और ये चैप्टर नंबर फाइव, यहाँ से मेन रूप से financial accounting हमारी स्टार्ट होती है। तो इस क्लास के लिए हम फिर से पार्ट टू में लेकर के आए हैं, जो कि दोहरा लेखा प्रणाली आ, के नाम से ये चैप्टर है। और दोहरा लेखा प्रणाली जो कल क्लास हुए थे उनमें हमने स्पष्ट रूप से सारी की सारी बातें बता दी थी। अब आज मैं जो आपको जानकारी दे रहा हूं उससे आपकी जो accounting है बहुत ईजी हो जाएगी। अगर देखा जाए तो financial accounting का ये सबसे मेन क्लास है जो आपके लिए बहुत अच्छी जानकारी देगा, और ये जानकारी आपको बुक्स में नहीं मिलेगी जो मैं अब आपको बताने जा रहा हूं। क्योंकि हम बात करते हैं b.com 2nd semester की वित्तीय लेखांकन जिसमें है उसका अभी हमारे चार चैप्टर हो चुके हैं, पांचवें चैप्टर की थ्योरी हो चुकी है, लेकिन यहां से अब हम न्यूमेरिकल करना आपको सिखाएंगे। ओके, जब न्यूमेरिकल का बेस आपका मजबूत होगा तो समझ लो कि आगे के आ, जितने भी चैप्टर्स हैं वो सब के सब फटाफट समझ में आएंगे, क्योंकि आपको इनका नोट्स देना अलग बात है, लेकिन न्यूमेरिकल को किस तरह से आपको सीखना है ये आ, थोड़ा सा चेंज है। देखो आ, यहाँ पर जो द्विप्रविष्टि प्रणाली के नाम से चैप्टर दिया हुआ है, ये दोहरा लेखा प्रणाली भी हम इसी के लिए कहते हैं। मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है एक जगह पे दोहरा लेखा प्रणाली के दोष। तो आ, जो पिछला क्लास था हमने उसमें इन सब बातों के लिए विस्तार से बताया था, हालांकि थोड़ा सा रिवाइज कर देंगे, लेकिन अब दोहरा लेखा प्रणाली के बेस पे हम accounting कैसे सीखेंगे ये बात सबसे महत्वपूर्ण है। और देखो यहाँ पर ये समझाना होगा कि जैसे बच्चे पूरा b.com कर जाते हैं, एमकॉम कर जाते हैं, उनको यही पता नहीं चलता कि असलियत में commerce क्या है। ओके, देखिए बच्चों को दो चीज़ें हर टीचर नहीं बताता है, और वो कौन-कौन सी नहीं बताता है। एक तो असलियत में commerce क्या है ये नहीं बताता है, क्योंकि कहीं सिलेबस में भी उसको मिलता नहीं है, तो मौका मिलता नहीं है टीचर्स को पढ़ाने के लिए। तो हम सबसे पहले ये भी बताना चाहते हैं कि commerce क्या है। दूसरी चीज़ है कि पूरी accounting आप पढ़ तो रहे हो, लेकिन जीवन में सफल होने के लिए कुछ बातें ऐसी होती हैं जो किताबों से नहीं सीखी जा सकती हैं, वो कौन-कौन सी हैं आइए समझाते हैं। सबसे पहले हम समझाते हैं आपके लिए कि commerce क्या है। देखो जहां कहीं पर भी commerce आए तो समझ लेना कि ये उत्पादन से शुरू होगी और कहां तक जाएगी, उपभोग तक जाएगी। फॉर the example, जैसे मैं ये बाच पहने हुआ हूं, ठीक है, ध्यान से देखिए, ये बाच पहने हुआ हूं, इसका कहीं ना कहीं क्या हुआ होगा, उत्पादन हुआ होगा। जिसने उत्पादन किया होगा उस व्यक्ति ने सोचा होगा कि मैं इस बाच को बना करके कुछ पैसे कमाऊंगा, और पैसे कमाने के बाद में तमाम लोग इस बाच के साथ में लगे रहे और हमारे हाथ में आई तो हम इसका क्या कर रहे हैं, उपभोग कर रहे हैं। यानी पहला तो हुआ क्या, प्रोडक्शन, और लास्ट में हो रहा है क्या, कंजम्पशन। ओके, बहुत अच्छे से समझोगे आप लोग, जरा ध्यान से एग्जाम्पल को समझना। इसका प्रोडक्शन ना तुम्हारे घर हुआ ना मेरे घर हुआ, इसका मतलब इसका प्रोडक्शन हुआ किसमें, कहीं ना कहीं फैक्ट्री में हुआ। फैक्ट्री वाले ने इसको क्या कर दिया? विक्रय कर दिया। जब फैक्ट्री वाले ने बेचा होगा तो थोक वाले ने क्या कर लिया होगा? क्रय कर लिया होगा। थोक वाले ने क्या किया होगा? इसका विक्रय कर लिया होगा, मतलब पैसे बढ़ा करके। तभी फुटकर वाले ने क्या किया होगा? इसको क्रय कर लिया होगा। ओके, यानी फैक्ट्री ने बनाया लाभ कमाने के लिए, ओके, और उसने बेच दिया लाभ कमाने के लिए। आ, थोक विक्रेता ने खरीदा लाभ कमाने के लिए, उसने बेचा क्यों? लाभ कमाने के लिए। फुटकर वाले ने क्यों खरीदा? लाभ कमाने के लिए। और हमने जो हम उपभोग कर रहे हैं, हमने क्यों खरीदा? हमने खरीदा कंजम्पशन के लिए, अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए। तो हमसे पहले ये घड़ी जहां जहां गई उन सबका एक ही उद्देश्य था और वो था धन कमाना। इसीलिए पूरी commerce में स-, उन क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है जिनका मुख्य उद्देश्य कि कोई ना कोई सेवा देकर, कोई ना कोई वस्तु का क्रय विक्रय करके और लाभ कमाया जाता है। ओके, commerce की शुरुआत होती है कहाँ से? उत्पादन से, और एंड होता है कहाँ पर? उपभोग पर। जहां पर क्रय विक्रय होता रहता है उसी को हम कहते हैं व्यापार। व्यापार में क्या हो सकता है? लाभ हो सकता है, साथ में हानि हो सकती है। व्यापार करने के लिए किसकी आवश्यकता है? धन की। नहीं होता है कहाँ से लेते हैं? बैंक से। फिर क्या कराते हैं? विज्ञापन। फिर क्या कराते हैं? संचार। संचार का मतलब होता है बातचीत। और इसके बाद में क्या होता है? यातायात के साधन, यातायात के साधनों का प्रयोग, ओके, साधनों का प्रयोग और अन्य, इसके बाद में अन्य क्रियाएं और उत्पादन से लेकर के उपभोग तक के बीच में जितनी भी क्रियाकलाप होते हैं वो सब के सब क्या कहलाते हैं? commerce कहलाते हैं। तो commerce कुछ और नहीं है, कोई भी वस्तु बन रही है वहां से लेकर के और कहां तक? उपभोग तक जाना, और इसी का पूरा लेखा करना जिसको हम कहते हैं क्या? लेखा कर्म। अब ध्यान से समझिए कि दोनों चीजें कैसे समझ में बहुत अच्छे से आती हैं। देखो इस घड़ी का हमने जब एग्जाम्पल लिया है तो भाई इस घड़ी का कहीं ना कहीं क्या हुआ होगा? उत्पादन हुआ होगा। उत्पादन में क्या लेखा कर्म हुआ है? जी नहीं, अभी नहीं हुआ है। उत्पादन करने वाले ने क्या किया? मान ली फैक्ट्री ने उत्पादन किया, इसने उसको बेचा। जब बेचा तो इसका मतलब क्या हुआ? लेन देन हुआ। यानी लेखा कर्म की शुरुआत ही होती है कहां से? लेन देन से। ओके, दोहरा लेखा प्रणाली पे अभी चलेंगे, पहले उससे पहले की बात समझ लो। यानी इस घड़ी को क्रय विक्रय करना था तो क्रय विक्रय क्या कहलाएगा? लेन देन। यानी सबसे पहले वस्तु का होता है लेन देन, और जब लेन देन जब होता है तभी होता है क्या? प्रारंभिक लेखा करना। प्रारंभिक लेखा का मतलब है कि हमारी क्रय पुस्तक है, क्रय करने वाला क्रय पुस्तक में लेखा करेगा और विक्रय करने वाला विक्रय पुस्तक में लेखा करेगा। ए, अब इसके बाद में होता है इसका वर्गीकरण। वर्गीकरण का मतलब होता है अंग्रेजी में क्लासिफिकेशन, यानी व्यक्ति ये देखेगा कि पैसा आ रहा है या जा रहा है, माल आ रहा है या जा रहा है, दो ही काम हो रहे होंगे। तो उन दोनों के आधार पे क्या होगा, जर्नल का कार्य होगा, जर्नल जिसे हम कहते हैं। अब जर्नल किसे कहते हैं? प्रतिदिन जो लेन देन हो रहे होते हैं उनको डेबिट और क्रेडिट के फॉर्म में लिखना क्या कहलाता है, हमारा जर्नल कहलाता है। ये डे बुक हो, डे बुक भी इसे कहते हैं, जिसमें पूरे क्रमबद्ध तरीके से लेखांकन किया जाता है, और वो भी कौन सी, दोहरा लेखा प्रणाली पर, द्विप्रविष्टि प्रणाली के आधार पे। तो इसका क्या होगा, वर्गीकरण, कि डेबिट होगा ये या क्रेडिट होगा। इसके बाद में जो जर्नल है उससे बनाया जाता है क्या, तलपट, और तलपट से बनते हैं क्या, अंतिम खाते, और अंतिम खातों के बाद में निकलता है क्या, निष्कर्ष, जिसको हम विश्लेषण या निष्कर्ष कहते हैं। फिर इन सब प्रक्रियाओं को क्रम से चलते हुए, क्रम से चलते हुए निष्कर्ष के बाद में जो डिसीजन लिए जाते हैं कि इस कार्य को आगे किया जाए या नहीं किया जाए। मुनाफा हो रहा है तो समझ लो कि निर्णय किसका लेंगे, काम करने का। लगातार नुकसान हो रहा है तो काम को चेंज करने का प्रयास करेंगे, प्लानिंग को चेंज करने का प्रयास करेंगे। तो ये सारी प्रक्रियाएं आप समझ लीजिएगा कि उत्पादन है और लास्ट में क्या है, उपभोग है। यहां से लेकर के उपभोग तक की, जैसे ये घड़ी फैक्ट्री ने बनाई लाभ कमाने के लिए, बेचा लाभ कमाने के लिए, किसी ने खरीदा लाभ कमाने के लिए, और खरीद करके उसने फिर से बेच दिया लाभ कमाने के लिए, जो व्यापार कर रहा है लाभ कमाने के लिए, किसी ने अगर अपना बिजनेस दुकान खोली है, घड़ियों की शॉप खोली है, किसके लिए धन लगाया है, लाभ कमाने के लिए। पैसा नहीं था, बैंक से उसने कर्जा लिया, क्यों लिया, लाभ कमाने के लिए। उसने विज्ञापन कराया कि भाई बहुत अच्छा शोरूम है हमारे पास घड़ियों का, क्यों कराया, विज्ञापन कराया उसने लाभ कमाने के लिए, जैसे अधिक से अधिक कस्टमर्स आए। ध्यान से सुनना मेरी बातों को। अब पता चला कि विज्ञापन के बाद में कुछ कस्टमर्स हैं वो उसको फोन कर करके पूछ रहे हैं कि भाई तुम्हारे यहाँ घड़ियां मिलती हैं, किस तरह की घड़ियां मिलती हैं। एक एग्जाम्पल है ये। तो कहने का मतलब संचार में सारी बातचीत आती है, कम्युनिकेशन पूरा आता है, वो उसका सीधा सा उद्देश्य है क्या, लाभ कमाने के लिए। अच्छा, अब मान लीजिएगा कि इस घड़ी में बहुत ज़्यादा वजन होता, घड़ी की जगह कोई और माल होता और वो ट्रांसपोर्ट के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजा जाता, तो भाई यातायात का क्यों प्रयोग किया जा रहा है, भाई गाड़ी वाला या ठेला वाला अपना ठेला लेकर के क्यों जाएगा, भाई लाभ कमाने के लिए, जाहिर सी बात है, वैसे वो नहीं जाएगा, लाभ कमाने के लिए या धन कमाने के लिए। अच्छा, वहां नौकर चाकर, डेकोरेशन, कंप्यूटर, कैमरा, कर्मचारी दुनिया भर लगे हुए हैं, सबका एक ही उद्देश्य है और वो क्या है, धन कमाने के लिए। तो इसलिए हम आपके लिए एक ही बात कहते हैं कि कोई भी ये जैसे घड़ी है, ये उत्पादन हो गई, बीच में पता नहीं कितना विज्ञापन कराया, किस किस ने इसके लिए अपनी सर्विस दी, कोई एजेंट गया होगा, कोई मार्केटिंग कर रहा होगा, कोई आर्डर ले रहा होगा, कोई आर्डर की पूर्ति कर रहा होगा, सबका एक ही उद्देश्य है धन कमाना। और हमारे हाथ में जैसे आ गई है, हमारा उद्देश्य है कि इससे हम समय देखना, हम समय देखते रहते हैं कि हाँ भाई पूरा क्लास का टाइम हो गया, अब अगला क्लास होना चाहिए, टॉपिक पूरा जल्दी जल्दी निपटाएं। तो इस तरह से हम कर रहे हैं इसका उपभोग। तो बेटा हमसे पहले जितनी भी क्रियाएं हैं वो सब की सब क्या हैं, आर्थिक क्रियाएं हैं। ओके, और सबका उद्देश्य होता है कहीं ना कहीं से लाभ कमाना। अब कोई कहे कि commerce कैसे कहते हैं, तो उत्पादन से लेकर उपभोग के बीच में जितनी भी क्रियाएं की जाती हैं वो सब हमारी क्या कहलाती हैं, अंग्रेजी में बेटा commerce कहलाती हैं और हिंदी में इसी के लिए हम क्या कहते हैं, वाणिज्य कहते हैं। अब commerce या वाणिज्य में जो लेखांकन हो रहा है वो किस पे हो रहा है, द्विप्रविष्टि प्रणाली पर, डबल एंट्री सिस्टम पे हो रहा है। बहुत बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि दोहरा लेखा प्रणाली में प्रत्येक लेन देन क्या दो बार लिखा जाता है? कतई गलत, प्रत्येक लेन देन दो बार नहीं लिखा जाता है, इसलिए यहाँ पर कंफ्यूजन बहुत ज्यादा होता है। देखिए दोहरा लेखा प्रणाली क्या कहती है कि कोई भी लेन देन हुआ है, क्या हुआ है, यही वाला लेन देन, लेन देन, ठीक, उसके दो पक्ष होंगे। कितने पक्ष होंगे? दो पक्ष होंगे। कौन कौन? एक होगा क्रेता और दूसरा कौन होगा, विक्रेता। ओके, तो होगा क्या कि जो लेन देन है उसको दो बार, दो पार्ट में लिखेंगे, एक बार डेबिट और दूसरी बार क्रेडिट करके। ठीक है, जैसे हमने श्याम से घड़ी खरीदी है तो श्याम हमको घड़ी दे रहा है, है नहीं, हम क्या ले रहे हैं, बाच ले रहे हैं, तो एंट्री करेंगे W A T C H, watch account debit. Okay, हम उसके लिए कैश देंगे तो आ जाएगा टू कैश अकाउंट। अगर हम कैश ना देते तो श्याम होता है, तो to S H by M Shyam. दो ही कंडीशन हो सकती, तीसरी कंडीशन नहीं हो सकती। या तो हम नकद खरीद रहे होंगे या हम उधार खरीद रहे होंगे। इस चैप्टर को तुरंत बाद जर्नल ही हम लोगों को पढ़ना है। तो बेटा दोहरा लेखा का मतलब समझो कि हम घड़िए मान लीजिएगा पांच हजार की है तो यहां पर पांच हजार और यहां पर भी पांच हजार। कहां लिखा है दो बार लेखा, मुझे ये बताओ। ठीक, एक ही बार बाच लिखा हुआ है, एक ही बार कैश लिखा हुआ है, लेकिन हो क्या रहा है, एक बार डेबिट और दूसरी बार क्रेडिट, यानी अमाउंट कितनी बार आ रही, दो बार आ रही। तो दोहरा लेखा प्रणाली का सीधा सीधा मतलब है कि कोई भी लेन देन होता है उसे डेबिट और क्रेडिट करके दो पक्षों में लिखना, दोनों पक्षों को बराबर बराबर तरीके से लिखना, कौन सी प्रणाली कहलाती है, दोहरा लेखा प्रणाली कहलाती है। अब इसकी विशेषताएं इस बहुत अच्छे से चैनल पे जाइए, दुनिया में कुछ भी किसी ने पढ़ाया हो हमें उससे मतलब नहीं, हमारे चैनल पे जितना भी मिलेगा एकदम दमदार कंटेंट मिलेगा, बिल्कुल किताब से नकल नहीं मिलेगी और सब कुछ एकदम क्लियर और स्पष्ट मिलेगा। आप सर्च करिए, कोई भी टॉपिक सर्च करिए, विद Sanjeev sir करके करिए। जैसे जर्नल आपको सीखना बहुत अच्छे से, तो सर्च करिए यूट्यूब में जाकर के जर्नल विद Sanjeev sir, देखिए कितना अच्छा निकल करके वीडियो तुरंत आता है आपके लिए। ओके, ऐसे कोई टॉपिक हुआ <coughs> तो यहां पर आज एक भ्रम बिल्कुल खत्म कर दीजिए कि दोहरा लेखा प्रणाली का मतलब दो बार लिखना नहीं है, बल्कि दोहरा लेखा प्रणाली का मतलब है कि कोई भी लेन देन हो रहा है उसको दो पक्षों में डेबिट और क्रेडिट करके लिखना क्या कहलाता है, दोहरा लेखा प्रणाली कहलाता है। दोहरा लेखा प्रणाली आपको पता है लूकस पैसियोली ने इसका जन्म दिया था और जो इटली के निवासी थे और एक माली थे और इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी, बहुत प्रसिद्ध पुस्तक है, दी कंप्यूट सेट स्क्रैप्चर्स इसका नाम है। ओके, इटली में वेनिस नामक नगर के वो निवासी थे। ठीक है, दोहरा लेखा प्रणाली के जन्मदाता लूकस पैसियोली। तो यहाँ पर जो जर्नल पूरा चलता है, ठीक है, वो किसके बेस पे चलता है, वो दोहरा लेखा प्रणाली के बेस पे ही चलता है। ओके, अब यहां से भाई लेखा कर्म का मतलब है कि ये जो accounting कर रहे हैं हम किस जगह पे पहुंच गए, हम पहुंच गए सीधा सीधा वर्गीकरण पे, जर्नल में पहुंच गए, क्योंकि हमको वर्गीकरण का मतलब है कि भागों में बांटना। हमने यहां पर समझा कि मान लीजिएगा श्याम से हमने घड़ी ली है तो हम सीधे कर रहे हैं एंट्री बाच अकाउंट डेबिट। ओके, अगर हम नकद खरीद रहे हैं तो उसका नाम नहीं आ रहा है, क्योंकि वर्गीकरण बताता है कि यहां पर कैश आएगा या उसका नाम आएगा। अगर नकद खरीदा है तो टू कैश, और अगर उधार खरीदा है तो वर्गीकरण बताएगा कि हमको किस किस में बांटना है ये, तो यहां पर टू श्याम आ जाता। तो यही चीजें हमारी वर्गीकरण कहलाती है। अब वर्गीकरण के बाद में क्या होता है, जाकर के तलपट बनता है, और तलपट क्या है, एक परीक्षा सूची है जो कहती है कि डेबिट और क्रेडिट दोनों पक्षों का योग कैसा होगा, बराबर होगा। बराबर कब आएगा, अब पता चलता अभी कैश की जगह पर श्याम करके देख लो, बराबर आएगा ही नहीं। ठीक है, तो तलपट हमको यह बताता है कि तुमने जो वर्गीकरण किया है, जो जल प्रविष्टियां की हैं, वो एकदम कैसी हैं, करेक्ट हैं। ठीक है, इनका यही मतलब होता है। अब तलपट डेबिट क्रेडिट जब बराबर बन जाएगा तो इससे अंतिम खाते बनेंगे, और अंतिम खातों में क्या होता है, आर्थिक चिट्ठा का दोनों ओर का योग बराबर क्यों आता है, क्यों आता है, क्योंकि यहीं से डेबिट और क्रेडिट ऑलरेडी बराबर हैं, तो सही एंट्रीज के लिए डबल एंट्री सिस्टम के आधार पर जब उनको सही स्थानों पर डालोगे तो जो टोटल है वो आर्थिक चिट्ठे का कैसा आता है, बराबर आता है, जिसको हम अंतिम खाते कहते हैं। अंतिम खाते में तीन चीजें होती हैं, व्यापार खाता, लाभ हानि खाता, आर्थिक चिट्ठा। आर्थिक चिट्ठा कोई खाता नहीं होता, ये सिर्फ मात्र एक विवरण मात्र होता है। ओके, और अंतिम खाते जब तैयार करते हैं तो ट्रेडिंग अकाउंट और पी एंड एल अकाउंट को अब ऊपर नीचे बनाने लगे हैं, एक ही कॉलम में बनाते हैं। ठीक है, कोई घबराने की जरूरत नहीं है। अब ये सोचोगे कि विश्लेषण और निष्कर्ष कहाँ पर होता है। विश्लेषण और निष्कर्ष के लिए क्या होता है कि जो अंतिम खाते हमने बनाए हैं उनकी शुद्धता की जांच करने के लिए उनकी बारीकी से अध्ययन होता है, जिसे को हम विश्लेषण और निष्कर्ष कहते हैं। अब निष्कर्ष में ये निकल करके आता है कि हमको प्रॉफिट तो हुआ, लेकिन क्यों प्रॉफिट हुआ, कितना प्रॉफिट हुआ, कैसे प्रॉफिट हुआ, लगातार बढ़ रहा है या घट रहा है, ये सारी चीजें क्या आती हैं, निष्कर्ष में आती हैं। और इन्हीं सबके बेस पे कोई भी व्यापारी क्या लेता है, निर्णय लेता है। ओके, तो यहीं से अब आपके लिए अगला जो चैप्टर शुरू होगा एकदम जर्नल शुरू होगा। जर्नल तो दो, दो प्रविष्टि प्रणाली का मतलब समझ गए कि जब प्रत्येक लेन देन के लिए आ, दो पक्षों में डेबिट और क्रेडिट करके लिखा जाता है तो इसे हम कहते हैं कौन सी, द्विप्रविष्टि प्रणाली। अब द्विप्रविष्टि प्रणाली की विशेषताएं बिल्कुल आप देख लीजिए, यहां टाइम बर्बाद नहीं करेंगे इस वीडियो में। ओके, द्विप्रविष्टि प्रणाली एक वैज्ञानिक प्रणाली है। ओके, इसे व्यापार की स्थिति का ज्ञान मिलता है। कम से कम पंद्रह पंद्रह बीस बीस हेडिंग्स हैं। ओके, दोष भी नाम मात्र के हैं कि इसको अधिक ज्ञान की आवश्यकता होती है, अधिक कर्मचारियों को रखना होता है, खर्चीली प्रणाली है। ओके, और आ, छोटे व्यापारों के लिए अनुकूल नहीं है, ये इसके क्या हैं, दोष हैं। अब दोहरा द्विप्रविष्टि प्रणाली के भाग या लेखाक्रम की जब बात आती है तो इसको आप हटा दीजिएगा। इसमें मुख्य रूप से आपको क्या करना है, चलिए दोहरा लेखा प्रणाली के जब भागों का नंबर आ जाए तो यहाँ पर सीधे से समझना कि ये जो भाग हैं वो वो चीज़ें हैं कि दोहरा लेखा प्रणाली को हम अपनाते कहाँ कहाँ हैं, किन किन पुस्तकों में। तो सबसे पहले नंबर पे क्रय पुस्तक, दूसरे नंबर पे क्रय वापसी पुस्तक, नंबर तीन पर विक्रय पुस्तक, नंबर चार पर विक्रय वापसी पुस्तक, नंबर पाँच पे प्राप्त बिल पुस्तक, छठे नंबर पे देय बिल पुस्तक, सातवें नंबर पे आती है बेटा रोकड़ पुस्तक, आठवें नंबर पे आता है मुख्य जर्नल, ठीक है, और नौवें नंबर पे लिखना चाहोगे तो होती है रफ पुस्तक, ओके, और अगर दसवें नंबर पे लिखना चाहोगे तो होती है खुदरा रोकड़ पुस्तक। ओके, मैंने जितनी पुस्तकें बताई हैं इनके बाद में एक भी पुस्तक नहीं बनेगी। छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं और दसवीं, ये जो भाग हैं वो किसके हैं, द्विप्रविष्टि प्रणाली के भाग हैं। इन सभी किताबों को जब इकट्ठा करके लेखांकन किया जाता है तभी हमारे अंतिम खाते तैयार होते हैं। क्यों? कितना देय बिल है चिट्ठे के दायित्व साइड में लिखा जाता है, कितना प्राप्त बिल का बैलेंस है वो संपत्ति पक्ष में लिखा जाता है, रोकड़ कितनी है संपत्तियों में लिखी जाती है। ओके, मुख्य जर्नल से डेबिट क्रेडिट के बैलेंस किसके हैं वो लिखे जाते हैं जाकर के। विक्रय पुस्तक है, विक्रय वापसी है, क्रय पुस्तक है, क्रय वापसी है, हैं, रफ पुस्तक तो चलिए नहीं आती है, खुदरा रोकड़ पुस्तक है जो खर्चों के लिए दर्शाती है। तो इन सब भागों को जब एक साथ कहीं पर प्रेजेंट किया जाता है तो हमारा निकल करके आता है विश्लेषण व निष्कर्ष। ओके, और इन सब अब कंप्यूटराइज accounting जो चली है उसमें क्या होता है, कंप्यूटराइज accounting में उसमें वाउचर्स हैं, ये पुस्तकों की जगह पे वाउचर्स हैं, उसके बारे में हम विस्तार से पूर्वक बनाएंगे। पेमेंट वाउचर है, रिसिप्ट वाउचर है, परचेज वाउचर है, सेल्स वाउचर है। ओके, तो वहां से क्या होता है, ये सारी चीज़ें वाउचर में बन गई हैं। अब एक को डेबिट करना होगा, दूसरा अपने आप सेट हो जाएगा जा करके, तो और सरल हो गया है। तो कुल मिलाकर के ये जो पार्ट टू है जो बातें आज आपने सुनी हैं इनको कम से कम दो बार समझना। अगर इसको दो बार समझ लोगे तो समझ लो कि जो accounting का बेस है वो दिमाग में क्लियर हो जाएगा। एक बार और समझा दें, दोहरा लेखा प्रणाली या द्विप्रविष्टि का मतलब होता है कि कोई भी लेन देन हो रहा है वो तभी लेन देन माना जाएगा जब दो पक्षों में हो रहा हो। जैसे मैं अपनी दुकान में बैठा हूं, सोचो नहीं मैंने ही पांच मीटर कपड़ा अपने घर के लिए खरीद लिया तो मैं कह दूं कि नहीं मेरी बिक्री हो गई, नहीं मानी जाएगी। क्यों? आप सोचोगे मैं पैसा भी रख रहा हूं तब भी नहीं मानी, आहरण कहलाएगा वो आहरण। निजी प्रयोग के लिए व्यापार से माल निकालते हैं तो क्या बनता है, वो ड्राइंग बनता है, आहरण, विक्रय नहीं कहलाएगा। विक्रय कब कहलाएगा? जब आप आओ हमारे यहां से कुछ परचेज करके ले जाओ। तो कितने पक्ष हुए? दो पक्ष हुए, एक आप और एक हम। अब इन दो पक्षों के आधार पे संपूर्ण लेखांकन प्रक्रिया को करना हमारा क्या कहलाता है, दोहरा प्रविष्टि प्रणाली कहलाती है, दोहरा लेखा प्रणाली कहलाती है। ओके, अब यहां पर दोहरा लेखा में यह भी हो सकता है कि हम क्रेता आप विक्रेता, आप अपने यहाँ लेखा करोगे हम अपने यहाँ करेंगे। अब मान लीजिएगा कि जैसे बाज परचेज की थी पाँच हज़ार में, भूलवश कहीं पर एक जगह पाँच हज़ार दूसरी जगह लिख गए पचास हज़ार, कितने हैं? अब डेबिट क्रेडिट का मैच ही नहीं करेगा। जब मैच नहीं करेगा इसका मतलब है कि मिलान कीजिए कि कहीं ना कहीं गलती हुई है। अब उसको फिर से चेक करेंगे तो पता चल जाएगा एक शून्य ज़्यादा लग गया। ठीक है, तो इस तरह से दोहरा लेखा प्रणाली एक वैज्ञानिक प्रणाली है, इसमें बहुत सारे गुण हैं, इससे आ, कमियों का आ, की जानकारी तुरंत मिल जाती है, अच्छाइयाँ इसमें बहुत ज़्यादा हैं, व्यापार की स्थिति का ज्ञान होता है, सरल प्रणाली है और ये न्यायालय में भी मान्य है। क्यों मान्य है पता न्यायालय में? क्योंकि डेबिट और क्रेडिट दोनों के जो आ, पक्ष हैं वो एकदम बराबर होकर के अंतिम खाते तक एकदम बराबर बैलेंस चलता रहता है। तो ये दोहरा लेखा प्रणाली का सेकेंड पार्ट था जो आपने समझा। उम्मीद है कि बेसिक बातें आप माइंड में कुछ ना कुछ समझी होंगी। तो धीरे-धीरे हम बहुत कुछ आपके लिए सिखा देंगे। जो लोग पेड क्लास में जुड़े हुए हैं उनके लिए इसके नोट्स पहुंच चुके हैं। ओके, बहुत अच्छे नोट्स हैं आ, और उन नोट्स को एक बार पढ़ोगे तुरंत तैयार हो जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय। और कल से होगा जर्नल।